नमस्कार। लाइफ में कभी भी इसका इंतजार मत करना। बहुत से लोग इसके इंतजार में बैठे रहते हैं और इंतजार करते रहते हैं, यार ये होगा तो यार ये करूंगा, यार वो होगा तो ये करूंगा। जो लोग इसके भरोसे बैठे रहते हैं ना, उनका समय कभी अच्छा नहीं आता है। अच्छे समय का इंतजार कभी मत करना। बहुत से लोग क्या करते हैं, अरे यार समय आने दो मैं ये करूंगा, समय आने दो मेरे पास भी गाड़ी होगी, समय आने दो मेरे पास भी बंगला होगा, समय आने दो, अभी मेरा समय अच्छा नहीं चल रहा, समय आने पर मैं वो करूंगा। अगर आप भी यह करते हो ना तो आप सबसे बड़ा फूल हो, मूर्ख हो। अच्छा समय किसी का आता नहीं है, अच्छे समय को लाना पड़ता है। You should have to make a good time for you. You can create a good time for you, not he will come for you. You have to create. अच्छे समय को लाना पड़ता है। बहुत से लोग इंतजार करते हैं कि मेरा समय आएगा, अच्छा समय आएगा, अभी तो मेरा खराब समय चल रहा है। खराब समय में वो कुछ नहीं करते। बहुत से लोग खराब समय में जो चल रहा है जो चलने देते हैं, चुपचाप बैठे रहते हैं और मतलब कुछ नया नहीं करते, बस बैठे रहते हैं। हो सकता है कि आपका समय खराब चल रहा हो, हो सकता है कि अभी आपकी स्थिति डाउन हो, लेकिन चुपचाप मत बैठना समय के इंतजार में, कुछ न कुछ करते रहना, हाथ पैर मारते रहना। अगर आप रुक गए, आप चुपचाप बैठे, तो आपका वो खराब समय कभी जाएगा नहीं और अच्छा समय कभी आएगा नहीं। इसलिए जो लोग अच्छे समय का इंतजार करते हैं कि मेरा समय अच्छा आएगा तब मैं करूंगा, वो सबसे बड़े मूर्ख होते हैं। भगवान श्री कृष्ण गीता में कहते हैं कि इंसान में, जीवन में सुख दुख आते रहते हैं। कभी अच्छा समय आता है तो कभी बुरा समय आता है। लेकिन जो बुरे समय में इंतजार करता है कि मेरा समय आएगा तब मैं करूंगा, वो सबसे बड़ा पागल व्यक्ति होता है, वो सबसे बड़ा निर्लज्ज व्यक्ति होता है, क्योंकि वो अपना आलस्य के कारण उसको गरीबी मिलती है। इसलिए अगर आप भी ऐसा करते हो कि acha samay aayega आएगा, उसके इंतजार में बैठे हो, तो ध्यान रखना कि acha samay कभी नहीं आएगा। जो करना है अभी आज करना, यह नहीं कल करना, परसों करना, पहले रोज करना, ऐसा नहीं। अच्छे समय को बनाइए, अपने हार्डवर्क बनाइए, अपनी मेहनत से बनाइए। हो सकता है कि आपका भाग्य, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि भाग्य खराब हो सकता है, लेकिन इंसान अपनी मेहनत से उस भाग्य को बदल सकता है। मेहनत से एक बार धरती पर बहुत बड़ा अकाल पड़ा और स्वयं भगवान ने घोषणा की कि पांच साल बारिश नहीं होगी धरती पर। फिर भी किसान हर साल खेत पर जाता और अपनी फसल बोता। भगवान ये देखकर भगवान ने कहा कि जब मैंने कह दिया कि पांच साल बारिश नहीं होगी तो तू फालतू में बीज क्यों बो रहा है खेत में? तो वो किसान भगवान को कहता है कि हे प्रभु, आपने तो घोषणा कर दी, लेकिन जब पांच साल बाद आप बारिश करोगे तब मैं हल जोतना भूल जाऊंगा, तब मैं खेत में बीज डालना भूल जाऊंगा, तब क्या करूंगा? मैं तो अपना कर्म करना भूल जाऊंगा, तब क्या करूंगा? भगवान बहुत खुश होते हैं, उसी वक्त बारिश करते हैं और चारों तरफ हरियाली हो जाती है। तो आप अपने भाग्य के सामने अपनी किस्मत को झुका सकते हो, आप अपने भाग्य से पहाड़ों को तोड़ सकते हो, आप अपने मेहनत से तूफानों का रास्ता मोड़ सकते हो। बशर्ते इंतजार मत करना अच्छे समय के लिए। आज से अभी से मेहनत करना चालू कर देना और किसी को भी यह मत कहना मैं आज के बाद कह रहा हूं, किसी को यह मत कहना कि मैं अच्छा समय आएगा तब मैं यह करूंगा, यह बात किसी को मत कहना। कोई बुद्धिमान व्यक्ति के सामने आप बात करोगे, मन ही मन आपको पागल समझेगा, मूर्ख समझेगा। इसलिए अच्छा समय कभी आता नहीं है, उसको लाना पड़ता है अपनी मेहनत से, अपने जोश से, अपने जुनून से और अपने संघर्ष से उनको लाना पड़ता है अच्छे समय का। इसलिए अच्छे समय के इंतजार में मत बैठना, अच्छे समय को अपने लिए अच्छा बनाने की कोशिश करना अपनी मेहनत से।